Hi, this is Suman and you are watching me on exciting Ayurveda. और आज का हमारा टॉपिक है charka sutra 2 का अपामार्ग तंदुलीय अध्याय। अपामार्ग तंदुलीय अध्याय में अंतः परिमार्जन द्रव्य का वर्णन आता है। अंतः परिमार्जन द्रव्य का वर्णन आता है। परिमार्जन, अंतः परिमार्जन मतलब वो मेडिसिन जो हम इंटेक कर सकते हैं थ्रू माउथ, उन मेडिसिन के बारे में, उन द्रव्यों के बारे में, बारे में यहाँ पे वर्णन आता है। जो हमारा सूत्र स्थान का तीसरा अध्याय है उसमें बाह्य परिमार्जन आता है, यानी कि लेपों का वर्णन है। यहाँ पे अंतः परिमार्जन, अपामार्ग तंदुलीय अध्याय और यवागु, यवागु हम इंटेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे 28 प्रकार के यवागुओं का वर्णन आता है। 28 प्रकार के यवागु जिसको डिवाइड किया गया है 6 पेया और 22 प्रकार के यवागुओं में। 6 पेया और 22 प्रकार के यवागुओं में 28 प्रकार के यवागुओं को डिवाइड किया गया है। संख्या अगर हम देखें तो नंबर वाइज 28 प्रकार के हमें नहीं मिलेंगे, या तो ज़्यादा हो जाते हैं या तो कम हो जाते हैं, क्योंकि बुक में जो सीक्वेंस दी हुई है उसमें दो दो पेया कई बार सेम नंबर में, एक नंबर में दो पेयाओं को बता दिया गया है एक पॉइंट में, और कई बार अलग भी है। तो काउंट करें हम तो 28 नहीं होते हैं, पर बताया गया है कि 28 प्रकार के यवागुओं का वर्णन इस अध्याय में आया है। तो हमें याद रखना है, अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि सेकेंड चैप्टर में कितने यवागु हैं, कितने यवागु हैं, तो यवागु हमारे 28 प्रकार के हैं। 28 प्रकार के यवागुओं का वर्णन है। 28 प्रकार के यवागुओं का वर्णन इस दूसरे अध्याय में, charka sutra के दूसरे अध्याय में, अपामार्ग तंदुलीय अध्याय में किया गया है। 28 प्रकार के यवागुओं का वर्णन। ओके, तो 28 प्रकार के यवागुओं में पहले आती है पेया। पहले पेयाओं का वर्णन है, तो पहले पेयाओं को हम देख लेते हैं कि पेया, मैंने स्टार्टिंग में पेयाओं को ही रखा है, उसके बाद मैंने यवागु को रखा है। वैसे पेया यवागु, पेया यवागु इस तरीके से वर्णन है, कोई खास पर्टिकुलर सीक्वेंस नहीं बताया गया है, तो हम ऐसे पढ़ लेते हैं। मैंने यवागु को बाद में रखा है, पहले पेयाओं को। पहले नंबर पर है पाचनीय और ग्राही पेया। पाचनीय ग्राही पेया। पाचनी ग्राही पेया में जो द्रव्य है दधि, बिल्ब, चांगेरी, तक्र, दाडिम, साधिता। तक्र दाडिम साधिता, दधि बिल्ब चांगेरी तक्र दाडिम साधिता। हमें तो ऐसे ही याद हो गया था दधि बिल्ब चांगेरी तक्र दाडिम साधिता करके, लेकिन ट्रिक बनाया है मैंने ताकि जिनको श्लोक से याद नहीं है उन लोगों को आसानी हो याद करने के लिए। तो ट्रिक में कुछ चीज़ों को अंडरस्टैंड करके ही हम समझ लेंगे कि क्या बोलना चाह रहे हैं, जिस तरीके से नाम है और द्रव्य है उनका गुणधर्म कुछ इस, ऐसा ही है, इसीलिए उनको पर्टिकुलर यवागु में रखा गया है। पाचनी में ही इन द्रव्यों को क्यों रखा गया है, इनके खास रीजंस हैं।
पर trick के लिए हम समझने के लिए, याद रखने के लिए कुछ हम समझ के भी याद रखेंगे और कुछ निमोनिक वगैरह से भी याद रखेंगे। तो यहाँ पे समझ के याद करते हैं कैसे। दधि बिल्व चांगेरी तक्र दाडिम साधित, ये सब अम्ल रस, कुछ कुछ जो द्रव्य हैं उसमें अम्ल रस और कुछ कषाय रस वाले हैं, अम्ल कषाय दोनों मिलाकर यहाँ पर है। बेसिक अगर हम देखें रस को तो अम्ल और कषाय। ग्राही का मतलब क्या होता है? ग्राही का मतलब होता है ऑब्स्ट्रक्ट करना, स्टॉप करना, ऑब्स्ट्रक्ट करना या स्टॉप करना ग्राही का मतलब होता है। ठीक, तो ऑब्स्ट्रक्ट, जो ऑब्स्ट्रक्शन है वो कौन कॉज करेगा? जो कि ग्राही हो, ग्राही में जो है, दधि के बारे में सबको पता होता है कि दधि क्या करता है। दधि अभिसंधि होता है। अभिसंधि की अगर आप डेफिनेशन देखोगे तो ऐसा लिखा हुआ है, ऐसा कहते हैं, बताया गया है कि दधि स्रोतों का रोध करने वाली होती है। अभिसंधि यानी कि स्रोतों को रोध करने वाली, ऑब्स्ट्रक्शन कॉज करने वाली होती है दधि। दधि ऑब्स्ट्रक्शन कॉज करने वाली है। दधि को हम अगर याद रख लें तो दधि से हम ग्राही को याद रख सकते हैं। ग्राह यानी कि कोई चीज़ ऑब्स्ट्रक्ट कर देना, रोक देना, ये काम दधि का हो सकता है क्योंकि दधि अभिसंधि है। तो हम दधि से ग्राही को याद कर लेंगे कि दधि से आया हुआ जो है, दधि के साथ बिल्व चांगेरी तक्र दाडिम, ये भी है, ये ग्राही पेया में आता है, पाचनी पेया में आते हैं। ग्राही पाचनी दोनों एक ही है और एक ही नाम से पूछा जाए या दोनों से ही पूछा जाए, ग्राही और पेया, ग्राही और पाचनी पेया कौन सी है तो भी एक ही आंसर है। अगर सिर्फ ग्राही आता है तो भी यही आंसर है और सिर्फ पाचनी आता है तो भी यही आंसर है। ओके, अब देखते हैं कि पाचनी कैसे है। दाडिम से हम पाचनी याद रखेंगे। दाडिम का रस जो होता है वो अम्ल रस होता है। अम्ल रस होने के कारण दाडिम हृदय भी है। दीपन पाचन के लिए दाडिम को इस्तेमाल किया जाता है। तो दाडिम को पाचनी पेया में रखा गया है अम्ल रस होने की वजह से, अम्ल रस होने की वजह से। तो अम्ल रस देखते हैं, अम्ल रस क्या है। जो अम्ल रस है उसका पंच महाभौतिकत्व अगर हम देखें कि कौन से महाभूत इसके में आते हैं तो जे प्लस टी, जल और तेज। क्या है इसके अंदर? है जल प्लस तेज, जल और तेज। तेज को हमने किससे लिया था? अग्नि से। तो अग्नि जिसके अंदर है वो पाचन का काम तो करेगी ना। अग्नि पर अगर हम कुछ रख दें तो वो पका देती है, अग्नि पाक करती है, तो पाचन का काम करेगा दाडिम। दाडिम दधि बिल्व चांगेरी तक्र दाडिम साधिता, दधि बिल्व चांगेरी तक्र दाडिम साधिता। तक्र के भी इसी तरीके से गुण हैं।
और दाडिम चांगेरी, इन सब के भी इसी तरीके से गुणधर्म है जो कि ये अपना काम पाचन और ग्राही के रूप में करते हैं। पाचन और ग्राही पेया में इनको लिया गया है। पाचन और ग्राही, ग्राही को हम दधि से याद रखेंगे और पाचन को हम दाडिम से याद रखेंगे। पाचनी और ग्राही में दधि बिल दोनों आया है, ये हम याद रखेंगे क्योंकि आगे भी दाडिम और दधि का बहुत यूज़ बताया गया है, बहुत सारी जगहों पे इस्तेमाल बताया गया है। तो पर्टिकुलर चीज़ को पर्टिकुलर चीज़ के साथ याद रखेंगे तो याद रहेगा, कंफ्यूजन की जगह कम रहेगी। नेक्स्ट हमारा जो है पेया, वो है पित्त श्लेष्म अतिसारग्नि पेया। पित्त श्लेष्म अतिसारग्नि पेया, तो पित्त और श्लेष्म यहाँ पर आया है, पी और एस, पित्त और श्लेष्म। जब दो दोषों को एक साथ पूछा गया है तो हमारे पास दो ऐसे ड्रग्स भी हैं, शालीपर्णी पृश्निपर्णी बलाबिल्व, शालीपर्णी पृश्निपर्णी बलाबिल्व। क्या है? शालीपर्णी बलाबिल्व पृश्निपर्णी। च दाडिम आंवला। दाडिम अमला का मतलब है कि अम्ल दाडिम, खट्टा दाडिम, अम्ल दाडिम यहाँ पर बताने की कोशिश की गई है। दाडिम अम्ल का मतलब है अम्ल दाडिम। तो ऐसे से श्लेष्म से हम किसको ले लेंगे? श्लेष्म से, श्लेष्म से शालीपर्णी को और पी से ले लेंगे पृश्निपर्णी को। पित्त और श्लेष्म हमारे पास क्या है? पित्त श्लेष्म अतिसार में शालीपर्णी पृश्निपर्णी हो गया ना। एस के बदले एक एस हो गया, पी के बदले एक पी हो गया। श्लेष्म शालीपर्णी पित्त पृश्निपर्णी, श्लेष्म शालीपर्णी पित्त पृश्निपर्णी, ये हो गया दो द्रव्य तो हमें ऐसे ही याद हो गए। बला बिल्व, बला बिल्व। अगर किसी को द्विदोषज अतिसार हो जाए, एक तो आम अतिसार होता है, एक पक्व अतिसार होता है। अब दोषों के अकॉर्डिंग अगर हम डिवाइड करने लग जाएं तो द्विदोषज हो गया पित्त और श्लेष्म अतिसार। द्विदोषज जो हो गया वो बला ही है, बड़ी बला है ना, बड़ी बला हो गई किसी को, तो बला और बिल्व, बला और बिल्व, बड़ा बिल्व तो बड़ा होता ही है, तो बला और बिल्व क्या हो गया? पित्त श्लेष्म अतिसार बला हो गई। दो द्विदोषज अगर अतिसार हो गया तो बला हो गया ना, तो बला और बिल्व। अब देखिए थोड़ा सा ट्रिक हम यहाँ पे लगा लेते हैं, इसको समझने के लिए नहीं, ट्रिक के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे। श्लेष्म है, श्लेष्म किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? अग्नि मंद के लिए। श्लेष्म मंद, अग्नि मंद के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो हम समझ लें, ऐसे ट्रिक के लिए समझ लेते हैं कि इस अतिसार में आम भी होगा साथ में, क्योंकि श्लेष्म है तो इस अतिसार में आम भी होगा साथ में, तो आम का पाचन करना पड़ेगा ना, तो दाडिम ले लेंगे। आम का पाचन करना पड़ेगा तो दाडिम ले लेंगे, दाडिम अम्ल दाडिम लेंगे। अभी भी हमने अम्ल रस का गुण पढ़ा, क्या होता है? तेज होता है, इसके अंदर तेज होता है तो वो पाचन का काम तो करेगा, तेज पाचन का काम करेगा।
तो एक बार देख लेते हैं फिर से। पित्त श्लेष्म अतिसार में क्या क्या द्रव्य हैं? शालीपर्णी बला बिल्ब पृश्निपर्णी दाडिम आमला, दाडिम आमला, शालीपर्णी पृश्निपर्णी श्लेष्म और पित्त अतिसार। श्लेष्म और पित्त अतिसार में शालीपर्णी पृश्निपर्णी हो गया। द्विदोषज है तो बड़ी बला हो गई, बिल्ब और बला, बड़ी बला हो गई। अब श्लेष्म को हमने क्या समझा कि हो सकता है श्लेष्म की वजह से अतिसार आम अतिसार हो, ऐसा वैसा अतिसार ना हो, आम हो इसके अंदर। तो दाड़िम जो कि अम्ल रसात्मक है पाचन करेगा, इसलिए हमने दाड़िम को भी लिया यहाँ पर। नेक्स्ट नेक्स्ट जो हमारा यवागु पेया है, नेक्स्ट हमारी जो पेया है वो रक्त अतिसारग्नि पेया है। क्या है? रक्त अतिसारग्नि पेया। इसके द्रव्य देखें, पयस्य अर्धोदके छागे हृबेर उत्पल नागरैः पृश्निपर्णी च। क्या है? पयस्य अर्धोदके छागे हृबेर उत्पल नागरै पृश्निपर्णी च। अभी पृश्निपर्णी यहाँ पे रिपीट हो गया तो पृश्निपर्णी को हम बड़े आराम से कैसे याद करेंगे? रक्त है, रक्त के गुणधर्म किसके समान बताए गए हैं? पित्त के समान। या यूं कह लीजिए कि पित्त के गुणधर्म किसके समान बताए गए हैं? रक्त के समान, दोनों ही उष्ण होते हैं। तो रक्त को अगर हम पित्त से कोरिलेट कर दे तो पित्त के लिए हमने यहाँ पे कौन सा पर्णी लिया था? पृश्नि पर्णी लिया था। तो यहाँ पर भी रक्त के लिए हम क्या ले लेंगे? पृश्नि पर्णी को ले लेंगे। रक्त अतिसार में पृश्नि पर्णी दे दिया, शाली पर्णी को भूल गए क्योंकि कफ तो आया नहीं यहाँ पे, श्लेष्म नहीं आया, तो पित्त से पृश्नि पर्णी हम यहाँ पे याद रख लेंगे। एक द्रव्य हो गया। अब क्या बोलने की कोशिश कर रहे हैं? अर्धोदके पयस्य अर्धोदके छागे। किसका पे? अर्धोदक के साथ किसका पे बोला है? छागे, छाग का पे, छाग का पे यानी कि शाक का दूध। जब भी हमें दूध या रक्त की आवश्यकता होती है, मनुष्यों में जब भी कमी होती है दूध की और रक्त की, तो शाक का ही दूध और पेय लिया जाता है, छाग का दूध और पेय लिया जाता है। अब रक्त अतिसार है तो रक्त का लॉस हो रहा होगा, है ना, तो रक्त की जरूरत में भी हम छाग को ही याद करते हैं। और यहाँ पे ले रहे हैं उदक, उदक के साथ पेय, उदक और पेय ले रहे हैं, छाग का पेय और उदक, आधा उदक मिला के छाग का पेय ले रहे हैं। तो लेते हम छाग का ही हैं, चाहे हम उदक लें चाहे हम रक्त लें। तो शाक का पेय हम लेंगे अर्धोदक के साथ, किसमें? रक्त अतिसार में, रक्त अतिसार में। अब हिरबेर, हिरबेर उत्पल, ये सब शीतल चीजें हैं ना। उत्पल कैसा होता है? पानी में होता है तो शीतल होता होगा, शीतल ही होता होगा ना उत्पल।
तो क्योंकि रक्त का पित्त का गुण उष्ण होता है तो हम इस तरीके से याद कर लें कि शीतल होता होगा। जल जो होता है, पय होता है, वो भी शीतल होता है। एक है यहाँ पे नागर, नागर यानी कि शुंठी, तो नागर को भी हम याद रखेंगे। कैसे याद रखेंगे नागर को? इन सब के साथ नागर को भी याद रखेंगे। पयस्य अर्धोदके छागे हिरवेर उत्पल नागरे, हिरवेर उत्पल नागरे। एक नगर है जिसमें उत्पल होता है हिरवेर, उत्पल होता है यानी उत्पन्न होता है हिरवेर। बेर लगता है एक नगर में, एक नगर के नुक्कड़ पे रोड के किनारे बेर का पेड़ है, नगर के नुक्कड़ पे बेर का पेड़ है जिसमें बेर लगता है। और हम उस बेर को कहाँ यूज करेंगे? उस बेर को यूज करेंगे रक्त अतिसार में, रक्त अतिसार में। ओके, नेक्स्ट हमारी जो पेया है वो है आम अतिसारग्नि पेया। क्या है? आम अतिसारग्नि पेया। द्रव्य देखते हैं। अति विषा सा आमला, यहाँ पे श्लोक में सा आमला ही आया है, दाडिम नहीं आया है। सा अमला से दाडिम को ही लिया गया है कि अम्ल दाडिम लेंगे, सा अमला से दाडिम को लिया गया है। तो अति विषा सा अमला स नागरम, स नागरम क्या है? अति विषा अम्ल दाडिम और नागर, नागर यानी कि शुंठी, नागर यानी कि शुंठी। ठीक, अब इसको याद कैसे करें? तो एक नगर है, क्या है? एक नगर है जहाँ पे अति विषैला खट्टा आम मिलता है। एक नगर में अति विषैला खट्टा आम मिलता है। अब विषैली चीज़ों को खा लेंगे तो क्या होगा? अतिसार तो होगा ही। पढ़ेंगे हम, जब हम विष खा लेते हैं तो उसके गुण में क्या क्या आता है, क्या क्या प्रॉब्लम्स हमें हो जाती है, तो उसमें एक अतिसार भी आता है। अभी हम फिलहाल पेया की बात कर रहे हैं। तो एक नगर में अति विषैला आम मिलता है। अब विषैला है तो मीठा तो होगा नहीं, खट्टा है, बहुत खट्टा आम है। उस आम को खा के अतिसार हो जाता है, खट्टे आम को खा के अतिसार हो जाता है। तब लोगों ने समझा ये ज़रूर ही विषैला आम है। कितना विषैला? अति विषैला। अति विषैला से अति विषा लेंगे, खट्टा से आम्ल, खट्टा से आम्ल, और सनागरम, नागर से क्या लेंगे हम? नगर। एक नगर है, उस नगर में अति विषैला खट्टा आम मिलता है जिसे खा के अतिसार हो जाता है। आम मिलता है, आम से आम अतिसार को याद रख लेंगे, आम से आम अतिसार को याद रख लेंगे। हो गया ना याद? नगर में अति विषैला खट्टा आम मिलता है जिसे खा के अतिसार हो जाता है, जिसे खा के अतिसार हो जाता है। तो आम अतिसार अग्नि पेया में अति विषा सा आमला सा नागरम, नगर में अति विषैला खट्टा आम मिलता है, अति विषैला खट्टा आम मिलता है, जिससे खा के क्या हो जाता है? अतिसार हो जाता है। आम कैसा है? खट्टा है, जिसे खा के अतिसार हो जाता है, अतिसार हो जाता है। इन सबको खाने से अतिसार होगा नहीं, इन सबको खाना है इसके अतिसार में, आम अतिसार में ये जो है अतिविषा, सामला, नागर, इन सबको लेना है। ये सिर्फ ट्रिक के लिए है कि अतिसार हो जाता है। ठीक, देखते हैं नेक्स्ट पेया। तो नेक्स्ट है हमारी मूत्र कृशग्नि पेया। नेक्स्ट क्या है? मूत्र कृशग्नि पेया। तो स्वदंश्रा कंटकारी भ्याम सफाणिताम, फाणित के साथ क्या लेना है? कंटकारी और गोक्षुर। गोक्षुर जो हमारा द्रव्य है वो मूत्रल कहलाता है। गोक्षुर की जो प्रॉपर्टी है वो मूत्रल, मूत्रल कहलाता है। क्या कहलाता है? मूत्रल। गोक्षुर मूत्रल है। उसी का ही सिनोनिम है, एक पर्याय है स्वदंष्ट्रा। क्या है? स्वदंष्ट्रा, इसी का पर्याय है गोक्षुर का। तो गोक्षुर को तो यूज करते ही है मूत्र कृष्ण में, और कंटकारी को भी यूज किया जाता है फाणित के साथ। दो चीजें ही हैं इसके अंदर। अब मूत्र में भी दो ही शब्द आते हैं, मूत्र में दो ही शब्द आते हैं, तो इससे हम याद रखेंगे कि दो ही द्रव्य हमने इसमें याद किया था। तो पहला तो हो गया स्वदंष्ट्रा गोक्षुर और दूसरा हो गया कंटकारी, दूसरा हो गया कंटकारी। स्वदंष्ट्रा गोक्षुर तो याद रहेगा, कंटकारी कैसे याद रहेगा? गोक्षुर भी एक ऐसा प्लांट है जिसमें कांटे होते हैं, और कंटकारी, कंटकारी के तो नाम में ही कांटे हैं, कंटक लिखा है ना, कंटक, कंटक। तो गोक्षुर में क्या है? कंटक है। कैसा गोक्षुर हमें लेना है? जिसमें कंटक है। कैसा लेना है? जिसमें कंटक है। तो वो क्या करेगा? मूत्र कृशग्नि पेया के रूप में काम करेगा, मूत्र कृशग्नि पेया के रूप में काम करेगा। हो गया पाचनी ग्राही, पित्त श्लेष्म अतिसारग्नि, रक्त अतिसारग्नि और आम अतिसारग्नि के साथ साथ क्या देखा हमने? मूत्र कृशग्नि पेया, मूत्र कृशग्नि पेया।